दोस्तों, स्वागत है आप सभी का exams with MS YouTube channel पर। और आज की इस वीडियो में हम करेंगे क्लास टेंथ बायोलॉजी का एक और ही महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि क्या है कि Functions of Liver यानी कि यकृत के कार्य। दोस्तों, आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि कितने सारे प्रश्न आपके यकृत के कार्य पर पूछे जाते हैं। क्लास टेंथ में 2018, 11, 12 और 13 में इस टाइप्स के क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो यकृत के फंक्शंस क्या हैं इसके बारे में डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। साथ ही साथ क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी के लिए भी ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो फिजियोलॉजी होती है क्लास ट्वेल्थ में उसमें भी हमारे लिवर के फंक्शंस यानी कि यकृत के कार्य पूछे जाते हैं। तो क्लास टेंथ की बात करेंगे तो टू मार्क्स और चार मार्क्स यानी कि दो नंबर और चार नंबर में ये प्रश्न पूछा जा सकता है। चलिए बात करते हैं हम अपने कि इस प्रश्न को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो अगर आपसे इस टाइप का कोई प्रश्न पूछ दिया जाए कि यकृत क्या है, इसके तीन प्रमुख कार्य बताइए, या मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, उसके कार्य का वर्णन कीजिए, या यकृत के प्रमुख कार्य बताइए, इस टाइप का अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो उसका आंसर आप इस तरह से लिख सकते हैं। सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि यकृत जो है वो शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि जो है हमारी वो है लिवर। इसको आप, ये एक फैक्ट है, इसको आप अच्छे से याद कर लें। साथ ही साथ अब आप हेडिंग डालेंगे, एक अच्छी सी हेडिंग डालिएगा, उसमें लिखिएगा यकृत के कार्य। अब देखते हैं हम कि यकृत के क्या-क्या कार्य होते हैं। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहला हमारा देखिए फंक्शन कि यकृत कोशिकाएं हिपेरिन नामक पदार्थ का स्राव करती हैं जो रुधिर वाहिनियों में रुधिर को जमने से रोकता है। यकृत एक ऐसे पदार्थ का संश्लेषण करता है और स्राव करता है जो कि रुधिर वाहिनियों, आर्टरीज और वेन्स यानी कि धमनी और शिरा में रुधिर को जमने से रोकता है। ये एंटीकोंगुएंट होता है जो कि रुधिर को जमने से रोकता है। कौन सा पदार्थ? हिपेरिन। तो ये कार्य क्या है? यकृत कोशिकाओं का है जो कि हिपेरिन नामक पदार्थ का स्राव करती हैं। दूसरा देखते हैं कार्य, आमाशयिक रस यानी कि गैस्ट्रिक जूस। आमाशयिक रस के अम्ल को प्रभावहीन करने के लिए यह बाइल जूस यानी कि पित्त बनाता है और भोजन को क्षारीय बनाता है। यह हो गया हमारा दूसरा कार्य। तीसरा कार्य देखते हैं कि यह पचे हुए अवशोषित प्रोटीन को, यह पचे हुए अवशोषित प्रोटीन को पेप्टोन और एमिनो अम्ल के रूप में संचित रखता है। यह पचे हुए अवशोषित प्रोटीन को पेप्टोन तथा एमिनो एसिड्स के रूप में संचित रखता है। अगला है हमारा यकृत द्वारा निर्मित पित्तरस यानी कि बाइल जूस।
वसा का पायसीकरण करता है। जो इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट होता है हमारे डाइजेशन के दौरान, हमारे पाचन के दौरान, तो वसा का जो पायसीकरण होता है, इमल्सिफि-, इमल्सिफिकेशन, वो कौन करता है? यकृत द्वारा निर्मित पित्तरस यानी कि बाइल जूस हमारा ये इमल्सीकरण का कार्य करता है। वसा का इमल्सीकरण पित्तरस के द्वारा होता है और पित्तरस कहाँ से बनता है? यकृत द्वारा बनाया जाता है। अगला कार्य देखते हैं हमारा कि अगला जो फंक्शन हमारा लिवर का वो है यकृत शरीर के संचरण का वन बाई थ्री रुधिर संचरित करता है। यकृत शरीर के संचरण का एक बटा तीन ब्लड जो होता है वो संचरित करता है, यानी कि आप देख सकते हैं कि सर्कुलेशन ऑफ ब्लड में भी लिवर का इंपॉर्टेंस है, लिवर कितना महत्वपूर्ण कार्य करता है। अगला हमारा कि यह रुधिर के निर्माण में भी सहायता करता है, क्योंकि यकृत के अंदर लाल रुधिर कड़-, अ, लाल रुधिर कणिकाओं का संचय, निर्माण व टूट फूट आदि कार्य होते हैं। जो आरबीसीज होती हैं उनका संचय भी होता है यकृत के अंदर। इसके अलावा जो यकृत लिवर होता है वो क्या करता है कि रुधिर के निर्माण में भी सहायता करता है, क्योंकि आरबीसीज जो होती है उनका संचय, निर्माण और टूट फूट आदि के कार्य भी कहाँ पर होते हैं? यकृत में होते हैं। अगला है हमारा रुधिर में, ब्लड में फाइब्रिनोजन का निर्माण होता है जो रुधिर को जमाने में सहायता करता है। फाइब्रिनोजन का निर्माण रुधिर में होता है जो कि रुधिर को जमाने में सहायता करता है। तो यहाँ पर शायद यकृत होना चाहिए था जहां पर ब्लड लिखा हो। यकृत में फाइब्रिनोजन प्रोटीन का निर्माण होता है जो कि रुधिर का थक्का जमाने में, जब हमें चोट लगती है तो रक्त बहता रहता है, अगर थक्का नहीं जमेगा तो रक्त बहता ही जाएगा और क्या होगा, उससे डेथ भी हो सकती है, मृत्यु भी हो सकती है। तो यकृत में फाइब्रिनोजन का निर्माण होता है जो कि रक्त का थक्का जमाने में सहायक प्रोटीन है। तो ये भी एक फंक्शन हो गया हमारे यकृत का, रुधिर को जमाने में सहायता करता है फाइब्रिनोजन। और फाइब्रिनोजन का संश्लेषण कहाँ होता है? यकृत में। अगला देखते हैं हम, अगला क्या, अ, कार्य है यकृत का। अगला देखिए हमारा है कि यकृत शरीर का भंडार गृह है। जब पाचन के बाद रुधिर में आवश्यकता से अधिक ग्लूकोज पहुंचता है तो वह यकृत कोशिकाओं यानी कि हेपेटोसाइट्स में ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित हो जाता है। यकृत शरीर का भंडार गृह, यानी कि जब हम आवश्यकता से अधिक कोई चीज खा लेते हैं और ग्लूकोज की मात्रा अधिक पहुंच जाती है आवश्यकता से अधिक, तो वो कहाँ पर चली जाती है? यकृत कोशिकाओं में ग्लाइकोजन के रूप में एकत्रित कर ली जाती है। तो ये भी एक हमारा फंक्शन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है हमारे लिवर का।
अगला है हमारा कि छोटी आंत, ग्रहणी, इंटेस्टाइन, ड्यूडेनम और आमाशय में प्रोटीन के पाचन में बने अमीनो अम्लों को रुधिर यकृत में ले आता है। आवश्यकता से अधिक अमीनो अम्लों को यकृत द्वारा यूरिया में बदलकर मूत्र द्वारा शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। यदि शरीर में यूरिया, यदि शरीर से यूरिया ना निकाले या, या ना निकले तो शरीर में गठिया आदि रोग हो जाते हैं। तो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि यकृत क्या होता है कि आवश्यकता से अधिक जो हमारे अमीनो अम्ल होते हैं, और अमीनो अम्ल कहाँ से मिलेंगे हमें? प्रोटीन के पाचन से हमें अमीनो अम्ल मिलेंगे। तो अगर आवश्यकता से अधिक अमीनो अम्ल है तो यकृत क्या करेगा, लिवर क्या करेगा कि उन अमीनो एसिड्स को यूरिया में कन्वर्ट कर देता है और ये यूरिया हमारे यूरिन यानी कि मूत्र के द्वारा बाहर शरीर से निकाल दी जाती है। यदि शरीर से यूरिया नहीं निकलेगी तो क्या हो जाएगा, आर्थराइटिस, गठिया इस जैसे रोग हो जाते हैं। तो ये हमारे सारे इंपॉर्टेंट फंक्शंस थे हमारे यकृत के। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। यहाँ पर कितने यूज हैं, टोटल नौ यूज हो गए हैं, सॉरी नौ फंक्शंस हो गए हैं यकृत के, और सारे के सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शंस होते हैं यकृत के फिजियोलॉजिकल रूप से। शरीर में यकृत का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। यकृत लगभग सभी प्रक्रियाओं से कहीं ना कहीं कनेक्टेड रहता है। बात करते हैं क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की, तो क्लास टेंथ में भी ये प्रश्न पूछा जाता है, प्लस ट्वेल्थ के लिए भी बराबर इक्वली इंपॉर्टेंट प्रश्न है yakrat ke karya, functions of liver. उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसी प्रकार के important videos, tutorials, model paper, question paper सभी आपको इस चैनल पर मिलते रहते हैं। अगर आपका मन हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और साथ ही साथ आप बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि आपको नए वीडियोस की नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहे। हम आपके लिए इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोस लगातार लाते रहेंगे। आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thanks for watching and listening me दोस्तों, and good luck for your future, good luck for your exams. Thank you and bye bye.